तो आज हम बनाने वाले हैं zingy parcel. तो बहुत ही आसान रेसिपी, एकदम Domino's के जैसा लगेगा खाने में। तो एक बार इस रेसिपी को आप ज़रूर अपने घर पे ट्राई करें। तो गैस पे मैंने पैन गर्म होने के लिए रख दिया था। इसमें हम डालेंगे एक बारीक कटा हुआ हरा मिर्च, ज़्यादा नहीं, बस थोड़ा सा ये चटक जाए। उसके बाद इसमें हम डालेंगे एक छोटे साइज़ का टमाटर। तो यहाँ पे मैं zingy parcel जो है छः से सात बनाने वाली हूँ, तो उसके लिए एक टमाटर काफ़ी है। अगर आप ज़्यादा बना रहे हैं तो ज़्यादा टमाटर ले सकते हैं, एक की जगह दो ले लें। तो यहाँ पे टमाटर जो है वो कम से कम हमें दो से अढ़ाई मिनट तक अच्छे से भुनना है। और इस तरह का जब टमाटर हमारा हो जाए तो इसमें हम डालेंगे बारीक कटा हुआ प्याज। तो प्याज भी मैंने यहाँ पे एक बड़े साइज़ का लिया है और इसे मैंने एकदम महीन काट लिया है। अब इसमें हम डालेंगे शिमला मिर्चा। तो शिमला मिर्चा यहाँ पे मैंने आधा लिया है। अब इन सभी मिक्सचर को हमें अच्छे से भून लेना है कम से कम चार से पाँच मिनट तक। और ज़्यादा हमें कुक नहीं करना है प्याज को, मतलब थोड़ा सा पिंक टाइप सा हो जाइए सॉफ्ट। तो इसमें हम डालेंगे उसके बाद शेजवान सॉस। तो सबसे पहले तो इसे हमें भून लेना है ताकि ये अच्छे से पक जाए। तो यहाँ पे अब इसमें हम डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। तो का आप अपने अकॉर्डिंग कर ले। तो नमक के बाद इसमें हम डालेंगे एक चम्मच यहाँ पे मैं डाल रही हूँ ऑरिगेनो। ऑरिगेनो से ये होता है कि इसका टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है। और आधा छोटा चम्मच इसमें हम डालेंगे चिली फ्लेक्स। तो ये मार्केट में आपको आसानी से मिल जाएगा और ये इसमें कंपलसरी है क्योंकि इसकी वजह से ही इसका टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है। अब इसमें हम डालेंगे तीन से चार बड़े चम्मच शेजवान सॉस। शेजवान सॉस से ये जो zingy parcel का जो स्टफिंग वो काफ़ी टेस्टी लगेगा खाने में। तो यहाँ पे मैंने छोटे छोटे पीसेस में पनीर काटा है, तो इन सभी को भी हम इसमें डाल देंगे और ज़्यादा नहीं, बस एक मिनट तक इसे हमें इसे मीडियम फ्लेम पे चलाते हुए भून लेना है। तो यहाँ पे एक मिनट हो चुका है, गैस को मैंने यहाँ पे ऑफ कर दिया है और इसे एक बाउल में हम निकाल लेंगे। अब हम zingy parcel के लिए यहाँ पे डो बनाएंगे। तो यहाँ पे मैंने गर्म पानी लिया है और इसमें आधा छोटा चम्मच हम डालेंगे ड्राई यीस्ट डालेंगे। और अगर आपके पास ड्राई यीस्ट नहीं है तो इसके जगह आप डायरेक्ट मैदा में बेकिंग सोडा और बेकिंग पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ड्राई यीस्ट के साथ मैंने थोड़ा सा दो से तीन पिंच मैंने चीनी डाला है और इसे मैंने रेस्ट करने के लिए दो मिनट छोड़ दिया था। और इसमें हम डालेंगे डेढ़ सौ ग्राम मैदा। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सबसे पहले हम इसे चम्मच से, उसके बाद इसे हम हाथों से गूँथ लेंगे। तो फटाफट इसे पहले हम चम्मच से मिक्स कर देते हैं ताकि जो यीस्ट हमारा जो फर्मेंट हुआ है वो अच्छे से मिक्स हो जाए।
तो इस तरह से हल्का हल्का गूँथना है और सॉफ्ट डो हमें रेडी करना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अभी आधा हमारा जो डो है वो तो इसे बाउल से अब हम नीचे फर्श पे हम एक चम्मच इस पर हम डालेंगे कुकिंग ऑयल ताकि ये थोड़ा सा चिकना हो जाए।
गुथ लिया है मैंने यहाँ पे और इसके बाद इसे।
उसके बाद इसे हम मुक्के की हेल्प से इस तरह से गूँथेंगे ताकि ये सॉफ्ट हो जाए। जितना इसे हम गूँथेंगे उतना ही ये सॉफ्ट होते जाएगा। इस तरह से हमें इसे लगातार हल्का सा ऑयल डाला है मैंने एक बार और इसी तरह से गूँथना शुरू कर देंगे। आप इसे जितना ही मसलेंगे हमारा जो आटा है वो उतना ही सॉफ्ट होते जाएगा। तो इस तरह से हम मसल मसल कर इसे सॉफ्ट करेंगे और इतना ही अच्छा ये फूलेगा भी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो आटा है वो इस तरह से दिख रहा है और बिल्कुल अच्छा एकदम सॉफ्ट बन चुका है। तो इसे दो मिनट के लिए हम साइड कर देंगे। तो यहाँ पे दो मिनट हो चुका है। तो इसके लिए अब हम zingy parcel का एक रोटी बेलेंगे। तो एक छोटा सा लोई लेंगे, उसके बाद हम इस तरह से इसे बेल लेंगे एकदम पतला, जिस तरह का हमें रोटी बनाते हैं ना घर पे, उसी तरह से हम इसे बेल लेंगे। और आप देख सकते हैं कि ये बिल्कुल चिपक नहीं रहा है, एकदम आराम से अच्छे से ये बेल ले रहे हैं। तो इसी तरह से हमें बेल बेल कर एकदम अच्छे से इसका एक पतला सा रोटी रेडी कर देना है। आप चाहे तो इसके ऊपर बटर या फिर कुकिंग ऑयल का इस्तेमाल कर सकते हैं जब इसे हम फोल्ड करेंगे तो। तो हल्का से इस पर मैंने ऑयल डाला है, मिक्स सॉरी स्प्रेड मैंने कर दिया है। और इसी तरह से हम इसे फोल्ड कर देंगे। त्रिकोण शेप में हमें इस तरह से फोल्ड करना है और उसके बाद इस पर हम डालेंगे स्टफिंग जो हमने शेजवान सॉस के साथ पनीर का स्टफिंग बनाया था उसे हम डालेंगे और ज़्यादा नहीं, बस एक चम्मच ही डालेंगे क्योंकि जो स्टफिंग है वो बाहर ना निकल जाए। और इसके बाद मैं यहाँ पे आपको दिखा रही हूँ किस तरह से हमें फोल्ड करना है। तो तीनों कोनों को एक साथ पकड़ के इस तरह से हमें थोड़ा सा प्रेस कर देना है और दबा देना है ताकि जो तीनों कोनों को हमने एक साथ चिपकाया है वो खुल ना जाए। तो इसी तरह से सभी को हम रेडी कर लेंगे सबसे पहले। और यहाँ पे मैंने सभी को रेडी कर लिया है। इसे हम बनाने वाले हैं अवन में। तो सबसे पहले हम यहाँ पे चार बनाएंगे ताकि एक दूसरे वो चिपके ना, सबको स्पेस मिले फूलने का। तो इस तरह से हम कुक करेंगे और काफ़ी अच्छा और टेस्टी बनता है ये। तो एक बार आप अपने घर पे ज़रूर इसे बनाएं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा zingy parcel जो है बिल्कुल बनकर रेडी हो चुका है। काफ़ी दिखने में अच्छा है, खाने में काफ़ी टेस्टी है। तो वीडियो अगर आपको मेरा आज का पसंद आया है तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो पे। Thank you.